कि सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और हमारे नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें कि नमस्कार दर्सकों मैं दर्मेश योशी एस्ट्रोफ्लिक्स.com में आपका स्वागेट करता हूं इस वीडियो में हम बात करेंगे सीतंबर मा के राशी फल के बारे में ये वीडियो पूरा देखें क्योंकि वीडियो के आन्त में मैं आपको कुछ विशेश टिफ्स दोंगा जो आपके काम आएंगे अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल दनूराशी के जातकों के लिए सितंबर माह काफी बढ़िया कहा जा सकता है इस मेने की शुरुआत के साथ ही दनूराशी के जातक आर्थिक मामलों में सुच बुझ कर कदम बढ़ाएंगे और आई तथा व्य में संतुलन रखने का प्रयाश करेंगे यह समय उन जातकों के लिए ज्यादा बढ़िया कहा जा सकता है जो आयात निर्यात मतलब इंफोर्ट एक्सपोर्ट अथ्वा मर्टी नेशनल कंपनी में नौकरी करते हैं अथ्वा जन्मबुमी से दूर काम करते हैं यह समय विध्यार्थिवर के लिए भी अच्छा कहा जा सकता है क्योंकि पढ़ाय में उनके भाग्य का साथ मिलेगा और वे पोन एकाग्रता के साथ अपनी पढ़ाय कर पाएंगे परंदु आपको अनावश्यक खर्चों से दूर रहने की सला है क्योंकि इससे आपकी परिशानी बढ़ सकती है यह समय परिवार से संबंदित उत्त के इन्फ्रेक्शन की समस्या है वे विशेश सावधानी रखे सितेंबर महा का पुर्वार्द सेल्स वा मार्केटिंग शिक्षन कंसल्टन्सी जैसे कार्व में रूची रखने वाले चाहतों के लिए बहतर समय कह सकते हैं महीने के उत्राज में गुरू राशी बदलकर तु अधिक निकरता होगी महीने के अंतिम सब्ता में आपकी मानसिक व्यक्रता और सारेक सुष्टी के कामकाज में जहां नहीं दे सकेंगे वहीं अपनी सामाजिक प्रतिष्ठा को भी बरकरार रखने के लिए आपको अधिक प्रयास करने पड़ेंगे इस समय आप नई नवकरी के अवसर खोजने के लिए भी शक्री होंगे शारवाजनिक तथा सामाजिक कार्यों में अधिक अनुकुलता रहेगी विप्रेट लेंग वाले व्यक्ति के मामलों में उत्तम पढ़ना मिल सकते हैं धनूराशी के जातों के लिए इस माह में क्या जान रखना है वेल्थ और ह अधिक लिंक पर क्लिक करें और बात करें हमारे एक्सपर्ट जोतिशों से धन्यवाद श्री गनिशायन महा